Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं सीमा शर्मा आज आपके लिए लेके आई हूँ जो जिनकी काफ़ी छोटी हाइट होती है उनको ये समझ में नहीं आता है कि हम किस तरीके के ब्लाउज़ अपने लिए स्टिच करवाएँ जिससे कि हमारा जो लुक है काफ़ी अच्छा लगे। जिनकी छोटी हाइट होती है ना उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है ब्लाउज़ सेलेक्ट करने में। और मेरे पास काफ़ी कमेंट भी आ रहे हैं छोटी हाइट के लिए ब्लाउज़ हम किस तरीके से wear करें। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपको अपने लिए ब्लाउज स्टिच करवाना है। कुछ ऐसे पॉइंट्स है आपके सामने मैं रखूंगी, उन पॉइंट्सों को आप फॉलो करके अपने जो ब्लाउज़ है स्टिच करवाते हो तो काफ़ी अच्छा आपका लुक आने वाला है। और छोटी हाइट है ये तो कुदरत की देन है और ये भगवान की देन है, इसको हम नहीं चेंज कर सकते हैं। बट अपने जो कपड़े पहनते हैं उसमें थोड़ा सा चेंजेस करके अपना लुक चेंज कर सकते हैं। जब हमारा लुक चेंज होगा तो अपने आप में एक कॉन्फिडेंस आता है। जिनकी छोटी हाइट होती है वो हमेशा ये सोचते रहते हैं ना, उनके मन में कहीं ना कहीं ये बातें ज़रूर रहती हैं कि हम sari पहनेंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे, बट ऐसा नहीं है। मैं आपको कुछ ऐसे tips बताऊंगी जिनको आप बस आप फॉलो करते जाएं तो आप अपने आप को देखेंगे कि आप आपके अंदर काफ़ी चेंजेस आएंगे। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपके अंदर कैसा चेंजेस आया। बट आप इस वीडियो को ना शुरू से लेके लास्ट तक देखना तो आपको सारी बात समझ में आएगी कि आपको करना क्या है, कि आपको अपने लिए ब्लाउज कैसे स्टिच करवाएं। अभी हम ब्लाउज को देख लेते हैं। कभी भी अपने लिए आप ब्लाउज स्टिच करवाते हो तो ब्लाउज आप अपनी हाइट के अकॉर्डिंग, अगर आपकी हाइट छोटी है तो अपना जो ब्लाउज़ है वो थर्टी इंच कभी ना करवाएं, फोर्टी इंच कभी ना स्टिच करवाएं या फिफ्टीन इंच कभी स्टिच नहीं करवाना चाहिए। अगर आपकी हाइट कम है तो आपको सिर्फ ट्वेल्व इंच अपनी जो ब्लाउज की लेंथ है, यानी ऐसे ब्लाउज की जो लेंथ होती है सिर्फ ट्वेल्व इंच रखनी चाहिए या साढ़े बारह इंच आप इसको रख सकते हो ब्लाउज को। साढ़े बारह इंच से आप ज़्यादा कभी मत रखो अपने ब्लाउज की हाइट, जो लंबाई जो होती है उसको साढ़े बारह से आप कभी भी ज़्यादा ना रखो और तेरह इंच तक तो बिल्कुल नहीं, साढ़े बारह आपका लास्ट होना चाहिए या बारह होना चाहिए। अब मैं दूसरी बात बताती हूँ। सेकंड पॉइंट ये है कि इस तरीके का कभी भी कोई सा भी आप ब्लाउज सिलवाते हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो होता है यहाँ का जो कंधा हमारा जो होता है, ये वाला चीज़ होता है कंधे का जो तीरा हम इसे कहते हैं, ये आप ज़्यादा ना रखवाएं, ठीक, क्योंकि आपकी एक तो हाइट कम है, ऊपर से आप ये जो आपके कंधे होते हैं वो थोड़े छोटे होते हैं तो उनको ज़्यादा इतना ज़्यादा रखवाओगे जैसे कि नॉर्मल लोग ब्लाउज अपने लिए सिलवाते हैं, बट ऐसा नहीं करना है आपको। आपको करना क्या है, जो आपको तीरा है ना वो थोड़ा कम रखना है, यानी यहाँ पर आप डेढ़ इंच रख सकते हो, दो इंच रख सकते हो, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है।
थर्ड पॉइंट मैं आपको बताती हूँ आपको करना क्या है। थर्ड पॉइंट आपको ये करना है, जो आपको स्लीव है ना, स्लीव थोड़ी छोटी रखनी है, ज़्यादा लंबी हमें नहीं रखनी है। जो ब्लाउज़ की स्लीव्स होती हैं वो आप इतनी ज़्यादा ना रखें, क्योंकि एक तो हाइट आपकी कम है, ऊपर से आप ज़्यादा यहाँ तक रखोगे तो अच्छे नहीं लगोगे। ठीक है, किसी किसी ब्लाउज में आप रख सकते हो फैशन के अनुसार से, बट आप रेगुलर जो ब्लाउज़ पहनते हो उस पर आप रेगुलर पहनते हो या फैंसी साड़ियाँ होती हैं उनके ब्लाउज सिलवाते हो, तो अधिकतर आप कोशिश करो कि आप जो ब्लाउज की जो लंबाई है ना वो कम रखो। तीन इंच साढ़े तीन इंच की आप जो बाजू है वो रख सकते हो, इससे ज़्यादा कभी मत रखना। तीन इंच ढाई इंच इस, इतना ही आप रखें। ठीक, आपके ये तीन पॉइंट क्लियर हो गए। और चौथा पॉइंट ये मैं आपको बताऊंगी कि आपको पीछे के जो गले हैं ना थोड़े ब्रॉड रखो, ज़्यादा आप छोटे गले मत पहनो। क्यों? एक तो आपकी हाइट कम है, वो ज़्यादा कवर हो जाने से अच्छा नहीं लगता ब्लाउज़। तो आपको ब्लाउज की नेक की जो गहराई है वो थोड़ी आप ज़्यादा रखो, क्योंकि हर एक ब्लाउज़ में डोरी तो होती ही है, तो वो डोरी से वो हो जाता है, बंध जाती है तो ब्लाउज नहीं गिरता है। और इस तरीके से, इस तरीके से जो गला है ना आपको पीछे का थोड़ा बड़ा रखना है, इससे भी आपका जो ब्लाउज का लुक है ना काफ़ी अच्छा आएगा। जो मैं ये पॉइंट्स आपको बता रही हूँ, भले ही आप कॉपी में नोट डाउन कर लो। मेरे तरीके से अगर आप ब्लाउज स्टिच करवाते हो या आप खुद स्टिच करते हो तो आप अपने अंदर खुद चेंज देखोगे कि आपके अंदर क्या चेंज आया है, ब्लाउज या sari पहनने में कितना चेंज आया है। तो इस तरीके से आपको ब्लाउज के पीछे के नेक का ध्यान रखना है कि ब्लाउज में पीछे का जो नेक है थोड़ा सा बड़ा बनवाना है। आप आठ इंच रख सकते हो। अगर ज़्यादा आप लंबा नहीं पहनते हो, जैसे कि इसका गला जो है अभी आपको मैं दिखा रही हूँ, इसका गला जो है ये ज़्यादा लंबा आप नहीं रखना चाहते, ज़्यादा कटिंग नहीं करवाना चाहते, तो आप साइड से कटिंग करवाएं ज़्यादा। जैसा कि यहाँ देख रहे हैं साइड से कटिंग करवाएं, नीचे से आप ज़्यादा नहीं कटिंग करवा सकते तो साइड से कटिंग करवा के थोड़ा सा उसको चौड़ा करवाएं, तो ये भी लुक वाइज काफ़ी अच्छा लगता है। और नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर आप पीछे से ब्रॉड रखते हो, जैसे कि आपने यहाँ देखा ब्लाउज में पीछे का आपने ब्रॉड गला रखा है, थोड़ा बड़ा गला रखा है, तो अब आप ये सोच रहे होंगे अगर हम ब्रा पहनते हैं तो उनकी पट्टियां बाहर निकल जाएंगी, साइड की जो पट्टियां हैं हमारी ब्रा की बाहर निकलने लगती हैं तो वो अच्छी नहीं लगती हैं, या नीचे से ऊपर ब्रा की पट्टी आती है तो भी अच्छा नहीं लगता है। इसके लिए मैं आपको एक पॉइंट बताती हूँ, आपको ब्लाउज़ में करना क्या है। एक तो आपको सिंपल ब्लाउज़ नहीं सिलवाना है, कभी भी आप अपने लिए सिंपल ब्लाउज़ कभी स्टिच मत करवाओ। नीचे यहाँ पर पट्टी लगती है, बेल्ट वाली जिसे कहते हैं, यहाँ पर नहीं है, ये कप वाला ब्लाउज़ नहीं है, यहाँ पर ये पट्टी वाला है, यहाँ देख सकते हो, यहाँ अलग से यहाँ पट्टी लगती है। आप स्टिच करवाओगे, जिससे भी स्टिच करवाते हो, टेलर से स्टिच करवाते हो या खुद भी स्टिच करते हो, तो आपको ये पता होगा, या टेलर से आप ये भी बोल सकते हो नीचे पट्टी आप लगाओ और यहाँ पर ये जो ब्रा वाला हिस्सा है वो काफ़ी अच्छा सा यहाँ पर निकल जाता है। ऐसे ब्लाउज़ में आपको ब्रा पहनने की ज़रूरत नहीं है और इससे क्या है कि जब आप ब्रा नहीं पहनोगे और ब्रॉड गले पहनोगे पीछे से तो वो लुक वाइज भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। और मैंने पहले बता दिया कि आपको ब्लाउज की लंबाई जो है तेरह इंच कभी नहीं रखनी है, साढ़े बारह इंच आप रखो या बारह इंच रखो, इससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है, क्योंकि आपके जो एक तो आपकी हाइट कम है, ऊपर से आपका जो यहाँ गैप नहीं दिखता है जब आप sari पहनते हो। कभी भी आप इस चीज़ को नोट करना, जब आप sari पहनते हो अगर आपकी हाइट कम है ना और आप sari पहनते हो तो ये वाला जो गैप है ना ज़्यादा वो, वो ढक जाता है। अगर ब्लाउज ज़्यादा लंबा आप पहनोगे तेरह इंच आपके यहाँ आएगा और आप क्या करोगे, sari का जो पेटीकोट है आप यहाँ बांधोगे, तो उससे क्या है कि ये इसका गैप नहीं ज़्यादा दिखता है, तो ब्लाउज जब आप sari पहनोगे तो वो अच्छा नहीं दिखता। इसीलिए आपको ओनली सिर्फ बारह या साढ़े बारह इंच अपने लिए स्टिच करवाना है ब्लाउज की लेंथ। एंड के लिए लेके आऊँगी कि छोटी हाइट के लिए sari पहनते समय आपको कौन-कौन से पॉइंट्स याद रखने हैं, ध्यान में रखते हुए sari पहनना है। तो नेक्स्ट वीडियो मेरी यही होगी, मैं आपके लिए जल्दी ही लेके आऊँगी। अभी आप मैं ब्लाउज के बारे में बता देती हूँ और, और ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, इसके लिए मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी कि छोटे हाइट वालों को किस तरीके के ब्लाउज wear करने चाहिए। तो आपको मैंने जैसा कि बताया कि इस तरीके का ब्लाउज अगर आप पहनते हो तो आपका जो लुक वाइज है काफ़ी अच्छा होगा। और जो यहाँ की, जो यहाँ पर हुक लगाते हैं, यहाँ पर देख, देखते हैं आप, यहाँ पर जो आप हुक लगाते हो इस तरीके से, यहाँ जो आप हुक लगाते हो तो ये भी आपको ज़्यादा लंबा नहीं रखना। यहाँ पर आगे जो आप हुक लगाते हो ब्लाउज़ में वो भी इतना बड़ा नहीं रखना है, बिल्कुल नहीं रखना। गला जो है आपको यहाँ से थोड़ा सा इस तरीके से साइड से, साइड से यहाँ से ज़्यादा लंबा ना करवा के आप अपने गले को यहाँ से कटिंग करवा के यहाँ से शेप दिलवाओ। आप अपने ब्लाउज की जो गहराई यहाँ से दोगे या इस कटिंग करवाओगे, स्टिच करवाओगे तो आपका जो गला है ब्लाउज़ का काफ़ी अच्छा लगेगा। और यहाँ पर ज़्यादा आपको लंबी हुक वाली पट्टी नहीं लगानी है, थोड़ा कम ही आप छोटा ही रखना, ज़्यादा लंबा नहीं रखना। तो इस तरीके से, इस तरीके से सिलवाओगे आप देखोगे ये मेरा ब्लाउज़ है, इस तरीके से आप देख रहे हो ये ज़्यादा लंबा नहीं है और ठीक मैं जब पहनती हूँ एकदम perfect आता है, लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये सारे जो पॉइंट्स थे मैंने आपके साथ क्लियर किए, आपको मैंने बताया। इस तरीके से आप अपने sari का जो गेटअप है चेंज कर सकते हो। पहनावा चेंज करने से सिर्फ आप हाइट तो चेंज नहीं कर सकते, आप हाइट को बड़ी नहीं कर सकते हो, कम से कम अपने ब्लाउज की स्टिचिंग थोड़ी अलग करवाओ, जो मैंने पॉइंट्स बताए बस उनको आपको ध्यान रखना है, उसी तरीके से अपने ब्लाउज़ को स्टिच करवाना है। और जब आप स्टिच करवा के पहनोगे और कमेंट्स मिलेंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताना कि दी आपका जो पॉइंट्स, आपने जो हमें पॉइंट्स बताए थे उस तरीके से आपने स्टिच करवाया है, तो आपको जब आप sari पहने हो तो आपको कैसे कमेंट्स मिले हैं, आप ज़रूर मुझे कमेंट में करके बताना। मैं आपकी कमेंट का वेट करूँगी एंड इसके लिए ऐसे ही आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहूँगी। और इससे रिलेटेड आपको और भी वीडियोस देखनी है तो मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपके लिए और भी वीडियो लेके आऊँगी। अब मिलते हैं नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.